Hey hi guys, welcome to my channel. और जैसे कि आप लोग देख रहे हैं मैं कुछ बना रही हूँ और उसके बाद हम दोनों को बाहर जाना है। एक्चुअली मुझे दोपहर को ही जाना था, दोपहर मीन्स शाम को ही जाना था, थोड़ा जल्दी जाना था। अभी शाम हो चुकी है, मीन्स 6:30 7 बजने वाले हैं, तो लेट हो चुका है हम दोनों को। और मुझे कुछ व्लॉग के लिए शूटिंग करनी थी, इसलिए मुझे बाहर जाना था, बट नहीं हो पाया, शायद बहुत लेट हो चुका है। तो अभी जाने दो, जितना हो सके मैं उतना करूँगी। और हाँ, अभी मैं बना रही हूँ Pavbhaji, क्योंकि यहाँ पे Pavbhaji नहीं मिलती और मुझे बहुत पसंद है लिटरली Pavbhaji. और हाँ, मुझे ना घर की मेरी हाथ की Pavbhaji अच्छी लगती है, क्योंकि बाहर अच्छी मिलती है बट मुझे Restaurant की Pavbhaji की टेस्ट इतनी अच्छी नहीं लगती। तो इसलिए मैं यहाँ पे मेरे हिसाब से मुझे जैसे अच्छी लगती है वैसी Pavbhaji बना रही हूँ। तो प्लीज़ गाइज आप लोग भी देख लीजिएगा मेरी Pavbhaji, और आप लोग ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना आप लोगों को ये Pavbhaji की रेसिपी कैसी लगी। एंड हाँ, मेरे पास पाव नहीं है अभी तो मेरे पास ब्रेड का पैकेट था जो कि हमने यूज़ नहीं किया था और उसकी डेट भी कल ख़त्म होने वाली थी, तो वो वेस्ट हो जाता। तो इसलिए मैं अगर हम लोग Pavbhaji बनाएंगे तो ब्रेड पूरा ख़त्म हो सकते हैं, अभी मीन्स वेस्ट नहीं होंगे, तो इसलिए मैं उसके साथ Pavbhaji की सब्ज़ी बना रही हूँ। तो वो भी अच्छी लगती है क्योंकि हम लोग कभी कभी ऐसा करते हैं, तो इसीलिए मैं ये दोनों मीन्स पाव के साथ भी और ब्रेड के साथ भी कभी कभी ऐसी सब्ज़ी बनाकर खाती हूँ, तो बहुत अच्छी लगती है, ऐसा कुछ डिफरेंट नहीं लगता टेस्ट। तो आप लोग भी ट्राई करना अगर आपके पास कुछ ब्रेड होंगे, अगर
अगर नहीं होंगे तो कोई बात नहीं, आप लोग पाव लाके भी इसके साथ ये सब्ज़ी बना सकते हैं। और आप लोग मुझे ज़रूर बताना कमेंट करके कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसे लगी, और मेरे व्लॉग देखते रहिएगा। तो चलिए हम लोग बाहर भी जाने वाले, तो तब तक आप लोग ये रेसिपी देख लेना। मैं अभी रेडी होती हूँ।
हाँ, तो आप देख सकते हो ये कुक हो चुका है 2-3 मिनट के बाद। एंड उसके बाद मैंने इसमें डाला है 2 छोटे चम्मच गरम मसाला।
एंड हाँ, ये सारे स्पाइसेस आप आपके हिसाब से कुछ कम ज़्यादा कर सकते हो, आपके टेस्ट के हिसाब से। बट हम लोग भी ज़्यादा तीखा नहीं खाते, मीडियम ही खाते, तो मेरे टेस्ट के हिसाब से मैं ये बना रही हूँ, तो आप लोग भी बना सकते हैं। और हमारी चिली पाउडर ज़्यादा तीखा नहीं है, तो इसलिए मैं 2 स्पून डाल रही हूँ इस रेड चिली पाउडर। तो आप लोग आपके हिसाब से डाल सकते, कोई प्रॉब्लम नहीं। गरम मसाला भी आपके घर में जो अवेलेबल है वो आप लोग डाल सकते हो, और बाकी कुछ नहीं इसमें। और आपके पास अगर पाव भाजी मसाला हो, मेरे पास तो इंडिया का ही है वो, अगर आप लोग कुछ महाराष्ट्रियन मुझे देख रहे हो तो एवरेस्ट का पाव भाजी मसाला मुझे बहुत पसंद है, उसकी टेस्ट बहुत अच्छी लगती है लिटरली, तो मैं वही यूज़ करती हूँ। अगर आपके पास जो होगा तो वो भी आप लोग यूज़ कर सकते हैं, बट और अगर आपके पास नहीं है तो अगर आप शॉप से लाना चाहते हो तो वो एवरेस्ट का पाव भाजी मसाला आप ज़रूर ट्राई करना, क्योंकि सच में बहुत अच्छी टेस्ट आती है उसकी पाव भाजी की। तो इसके बाद ये मैं एवरेस्ट का पाव भाजी मसाला डाल रही हूँ, इसमें 2 स्पून डाला है मैंने, वो थोड़ा बड़ा स्पून लिया है मैंने यहाँ पे, तो 2 स्पून, 1-1.5 स्पून मैंने इसमें डाला है एवरेस्ट का पाव भाजी मसाला।
अब इसमें पोटैटो ऐड कर रही हूँ। 3 बड़े साइज़ के पोटैटो मैंने लिए थे, तो आप लोग आपके हिसाब से, आपकी फैमिली के हिसाब से ले सकते हैं। इसकी क्वांटिटी भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो
हाँ, एंड नेक्स्ट आपको इसको मिक्स करना है अच्छे से। और हाँ, मैंने ये पोटैटो मैश करके लिए थे एक बाउल से, नहीं तो हम लोग ग्लास से भी, एक ग्लास से इसको ऐसे मैश कर सकते हैं। तो मैंने मैश्ड पोटैटो इसमें डाले हैं। इसको मिक्स करके करने के बाद हम इसमें हाफ ग्लास, नहीं तो ये मैंने एक बाउल से ही पानी डाला है। तो आप लोग भी, मैंने ओनियन के लिए वो बाउल लिया था, ओनियन की पेस्ट डालते समय आप लोगों ने इसमें देखा होगा, तो मैं वही बाउल से इसमें पानी डाल रही हूँ। तो आप लोग उसके हिसाब से पानी डाल सकते हैं, थोड़ा ही डालना है आप लोगों को। तो मैंने एक बाउल मैंने इसमें पानी डाला है।
तो नेक्स्ट मैं इसमें डालूंगी कोरिएंडर लीव्स यानी कि धनिया, मैंने यहाँ पे डाला है। और ये देखिए हमारी Pavbhaji रेडी हो चुकी है।